हेलो फूडीज़, कैसे हैं आप सब। आज हम आपके साथ एक स्नैक की रेसिपी लेकर आए हैं जिसे हम प्याज से बनाएंगे। ये जो स्नैक है बहुत ही ज़्यादा टेस्टी बनता है और बिल्कुल यूनिक है। आपने शायद ही इसे बनाकर पहले कभी रेडी किया होगा। तो इसे बनाने में बहुत ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, झटपट बनकर ये रेडी हो जाता है और इतना ज़्यादा टेस्टी होगा कि आपके बच्चों को, बड़ों को, सबको ये पसंद आएगा। तो यहाँ पे हमने प्याज लिया है। प्याज आपने थोड़े से बड़े साइज़ का लेना है, जिसके अंदर गांठ होती है प्याज की, तो उसको हम निकाल देंगे। जो ऊपर वाला छिलका है वो हमने अलग कर लेना है। हम इस तरह इसकी लेयर्स निकाल लेंगे। जहाँ इसकी गांठ आएगी उसको हम अलग से यूज़ करेंगे। उस वाले प्याज का यूज़ हम किसी सब्जी में, किसी फिलिंग में कर सकते हैं। तो हमने ओनली ऊपर वाली ये लेयर्स ही यूज़ करनी है। यहाँ पे हम सारी लेयर्स निकाल देते हैं। जैसे ये अंदर का पीस है इसको हम रख लेते हैं साइड में, और इन पीसीस को हम छोटे वालों को चॉप करके हम इसकी फिलिंग में भी यूज़ कर सकते हैं। तो हमने इस तरह इनको सभी को पहले निकाल लेना है। और यहाँ पे प्याज होता है थोड़ा मोटे छिलके वाला लेंगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो यहाँ पे मैंने इसको अलग कर दिया है और इसको हम अलग कर लेते हैं। इस तरह हमने सभी प्याज को अलग कर लिया है। ये देख सकते हैं आप, सारे मैंने निकाल लिए हैं और जो इसके अंदर वाले हिस्से थे उसको मैंने अलग करके रख लिया है।
यहाँ पे हमने सबसे पहले उबले हुए आलू लिए हैं। पाँच से छः आप उबले हुए आलू ले लीजिए और इनको आपने मैश कर लेना है अच्छी तरह। यहाँ पे हम इसे मैश कर लेते हैं। इसके अंदर बहुत बड़े लम्प्स नहीं रहने चाहिए, बिल्कुल इसको आपने बिना लम्प्स के मैश कर लेना है। तो देखिए आलू हमारे मैश हो गए हैं। अब इसके अंदर हम थोड़े से मसाले डालेंगे। सबसे पहले हम इसके अंदर स्वीट कॉर्न डाल देते हैं। मैंने आधा कप स्वीट कॉर्न ली है और इसे पानी में गर्म में उबाल लिया है एक बार। निचोड़ के अच्छी तरह इसके अंदर आधा कप डाल दीजिए। और यहाँ पे डाल देते हैं कटी हुई हरी मिर्ची, चार से पाँच मैंने डाली हैं। यहाँ पे अदरक डाल देते हैं, एक इंच अदरक का टुकड़ा उसे कट करके डाल दिया है। और अब इसके अंदर डालेंगे चिली फ्लेक्स। चिली फ्लेक्स मैंने आधा चम्मच डाला है। चिली फ्लेक्स से इसका टेस्ट बहुत अच्छा हो जाता है। यहाँ पे नमक डाल देते हैं एक चम्मच छोटा, और यहाँ पे धनिया जीरा पाउडर है वो भी डाल देते हैं एक चम्मच। अब यहाँ पे साबुत जीरा डालेंगे, आधा चम्मच के करीब डाल दीजिए आप, और इससे भी इसका टेस्ट काफ़ी अच्छा आएगा। अब हम इसके अंदर डालेंगे खट्टेपन के लिए, थोड़ा टैंगी फ्लेवर देने के लिए नींबू का रस। यहाँ पे मैं एक नींबू का रस डाल देती हूँ। अगर आपके पास नींबू नहीं है तो आप चाट मसाला डाल लीजिए या फिर आधा चम्मच अमचूर पाउडर इसके अंदर ऐड कर दीजिए। तो एक नींबू का रस हमने इसके अंदर डाल दिया है। अब इसे अच्छी तरह मिक्स कर लीजिए और इसके अंदर डालेंगे थोड़ा सा हरा धनिया। हरे धनिया से इसका फ्लेवर बहुत अच्छा हो जाएगा और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं तो ये फिलिंग हमारी रेडी हो जाएगी। तो लीजिए फिलिंग हमारी रेडी हो गई है। अब हम इसकी आउटर लेयर रेडी करेंगे।
अब इसे बनाते हैं हम। यहाँ पे हमने प्याज के दो टुकड़े लेने हैं। इस तरह हम पहले एक पीस ले लेंगे। एक पीस के अंदर हमने फिलिंग को डालना है। इसके अंदर हमने फिलिंग को थोड़ा टाइट करके भर लेना है। इस तरह इसके अंदर डाल दीजिए। अगर आपको थोड़ी ज़्यादा फिलिंग लगे तो इसको आप निकाल दीजिए थोड़ा सा। इसके बराबर में आपने डाल देनी है। फिलिंग को इसके अंदर थोड़ा दबा के भर देंगे और इसके ऊपर से एक पीस को हम लगा देंगे। इस तरह हमने इसको लॉक कर देना है इसके अंदर डालते हुए। तो इस तरह ये स्नैक हमारे बनते हैं। इसे बोलते हैं प्याज का बौंडा। तो ये बहुत ज़्यादा फेमस स्नैक है, आपको स्ट्रीट फूड के रूप में कहीं भी मिल जाएगा। तो यहाँ पे हमने सभी को फिल कर लेना है। यहाँ पे पहले फिलिंग को दबा के भरते हैं और दूसरे पीस से इसको लॉक कर लेते हैं। इसी तरह पहले सारे मैं स्नैक बना लेती हूँ, फिर आपको मैं दिखाती हूँ कैसे बने हैं। और देखने में ये बहुत बढ़िया लग रहे हैं, खाने में तो ये बहुत ही ज़्यादा टेस्टी होते हैं। इस तरह मैंने सारे बना कर रख लिए हैं साइड में। अब इसके लिए हम बैटर रेडी करेंगे। बैटर रेडी करने के लिए हमने एक कप बेसन लिया है। ये तकरीबन 200 ग्राम के करीब बेसन है ये। यहाँ पे हमने एक कप बेसन के अंदर डाल लेने हैं थोड़ा सा नमक। नमक ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि फिलिंग के अंदर भी नमक है। तो यहाँ पे मैं आधे चम्मच के करीब ही नमक डाल रही हूँ इसके अंदर। बाकी आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग डाल लीजिएगा। थोड़ी सी हल्दी डालते हैं, सिर्फ दो चुटकी भर हल्दी हमने इसके अंदर डाली है। और अब हम इसके अंदर थोड़ी सी लाल मिर्ची डाल देंगे। यहाँ पे आप हरी मिर्च का पेस्ट भी डाल सकते हैं, वो आपकी चॉइस रहेगी। यहाँ पे मैं डालूँगी आधा चम्मच जीरे का। आप यहाँ पे अजवाइन डाल सकते हैं। यहाँ पे थोड़ा सा धनिया पाउडर डाल देंगे और इसे मिक्स कर लेते हैं। इसे अच्छी तरह आपने मिक्स कर लेना है। अब हम इसको घोल को रेडी करेंगे। एक कप बेसन के अंदर पहले हम थोड़ा सा पानी डालेंगे, तकरीबन एक कप इसमें पानी लग जाता है। तो यहाँ पे पहले थोड़ा पानी डाल के इसको घोल लेंगे ताकि इसके अंदर गुठलियाँ ना बने। अगर हम पानी एकदम से ज़्यादा डाल देते हैं तो गुठलियाँ बन जाती हैं।
एक कप पानी हमने नाप के रखा था, वो इसके अंदर हमने ऑलमोस्ट डाल दिया है। थोड़ा सा पानी अभी बचा है।
इस घोल को हमने बहुत ज़्यादा पतला नहीं बनाना है, नहीं तो ये प्याज की लेयर के ऊपर रुकेगा नहीं, वो सारा निकल जाएगा। तो इसको हम अच्छी तरह फेंट लेते हैं। इसे हमने दो से तीन मिनट के लिए अच्छी तरह फेंट लेना है। इसके अंदर गुठलियाँ नहीं होनी चाहिए और फेंटने से इसके अंदर एयर आ जाएगी, तो इससे ये जो हमारा बैटर है बहुत ही ज़्यादा परफेक्ट बनेगा। तो लीजिए बैटर हमारा रेडी हो गया है यहाँ पे। और अब हम इसको रेस्ट पे रख देते हैं दो से तीन मिनट के लिए। तो बैटर को रखे हुए हो गए हैं पाँच मिनट के करीब। अब हम इसके अंदर डाल देंगे बेकिंग पाउडर या फिर खाने वाला सोडा। आप इसके अंदर बेकिंग पाउडर एक चौथाई चम्मच डाल दीजिए। अगर बेकिंग पाउडर नहीं है तो थोड़ा सा खाने वाला सोडा दो चुटकी भर भी डाल सकते हैं। और इसे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हैं। और बेकिंग पाउडर या फिर सोडा आपने तब डालना है जब आप स्नैक बनाना शुरू करोगे, पहले डाल के बिल्कुल नहीं रखना है, नहीं तो इसका रिएक्शन है वो ख़त्म हो जाएगा। तो लीजिए बैटर हमारा परफेक्ट रेडी है। अब हम इन स्नैक को बनाना शुरू करते हैं।
ऑयल आपने गर्म होने के लिए रख देना है। ऑयल है जो वो हमने मीडियम फ्लेम पे गर्म करना है, हाई फ्लेम पे बिल्कुल भी नहीं करेंगे। तो यहाँ पे प्याज के बॉन्डे को हम फिलिंग के अंदर डिप कर लेते हैं। डिप करके हम अच्छी तरह इसको लेयर कर लेंगे कि कहीं से रहे ना बिल्कुल भी, और इसे हम थोड़ा सा साफ़ करते हुए इसको डाल देंगे ऑयल के अंदर। इसी तरह हमने सारे स्नैक डाल हैं। आप देख सकते हैं फ्लेम जो है बहुत कम है और इसमें देखिए बबल्स धीरे धीरे आ रहे हैं। अगर बहुत ज़्यादा तेज़ गर्म होगा तो एकदम से बबल आ जाएंगे, बेसन ये जल जाएगा, अंदर से ये कच्चा रह जाएगा। तो इस तरह हमने बिल्कुल धीमी फ्लेम पे इसको पकाना है। अब डालने के बाद ऑयल को ऊपर से भी डालेंगे। कई बार ऐसा होता है कि बोंडा डालते ही जो ऊपर का बेसन है वो निकलना शुरू हो जाता है। आप इसे इस तरह ऊपर से ऑयल डालेंगे तो ये बिल्कुल भी नहीं निकलेगा और इसे टर्न कर देंगे। और इसे अब हमने लो फ्लेम पे ही, मीडियम से लो फ्लेम पे क्रिस्पी होने तक पकाना है। इस तरह हम इसे पलटी करते हुए बिल्कुल क्रिस्प होने तक पका लेंगे। इसे आप गर्मा गर्म सर्व कीजिए, आपको ये बहुत ज़्यादा ये पसंद आने वाला स्नैक है। एक बार ट्राई ज़रूर करके देखिएगा। तो लीजिए ये स्नैक बनकर तैयार हो गया है। देखने में बहुत ज़्यादा बढ़िया लग रहा है। जितना ये देखने में अच्छा लग रहा है, खाने में ये उतना ही टेस्टी भी होता है। मैंने इसे बहुत बार ट्राई किया है और सबको ये बहुत ज़्यादा पसंद आता है। तो लीजिए ये स्नैक अब रेडी हो गए हैं। इन्हें हम निकाल लेते हैं नैपकिन के ऊपर ताकि जो एक्स्ट्रा ऑयल है वो सारा निकल जाए। इसी तरह हम अपने सारे लॉट रेडी कर लेंगे जैसे हमने इनको किया है। तो लीजिए हमारे बहुत ही टेस्टी, ऊपर से क्रिस्पी, अंदर से बिल्कुल माउथ मेल्टिंग स्नैक बनकर रेडी हो गए हैं। आपको ये रेसिपी कैसी लगी है हमें बताइएगा ज़रूर। कमेंट एक करके बताएंगे तो हमें बहुत अच्छा लगेगा। हमें ये पता चल जाता है कि आप हमारे साथ हैं। तो यहाँ पे इन स्नैक को हम आपको कट करके भी दिखाएंगे। आप इसे इमली की चटनी के साथ, टमाटो केचप के साथ, ग्रीन चटनी के साथ सर्व कीजिए। ये सबको बहुत पसंद आने वाले हैं। तो देखिए बाहर से बहुत ज़्यादा क्रिस्पी, अंदर से ये बिल्कुल सॉफ्ट से स्नैक बनकर तैयार हो गए हैं। इस वीडियो को देखने के लिए आपका धन्यवाद।